हलो नमस्कार दोस्तों बीच जून दोजा ठारा की दा हिंदू एडिटोरियल डिसकसन में आपका स्वागत है आज के इस लेक्षर में हम देखेंगे कौन-कौन से डिटोरियल हमें यहां पर डिसकस करना है और उनको कंप्लेटल हम यहां पर डिसकस करेंगे सबसे पहले एक ब बोटरियल अ absorbing कहरें रहां यहां पर जो आर्टिकल का उलिटे के बारे सब्सकिर कंवेंगे की भी इनडिया करके की काम है हो करना है क्योंकि आज आपको बता कि world refuged है उसी मोगे पर इस आर्टिकल में कुछ points हो बताए गए है यहाँ पर यह जो आर्टिकल है banking sector के बारे में ICIC bank का जो जल्दा issue उसके बारे में आपर discuss हो किया गया है यह जो आर्टिकल है इस आर्टिकल में आज आपको बता दूँ इंट्रु क के लिए बाते बताएगी है उनको में आपर देखने वाले है तो यह थे एक बार overview अज हम चलते हैं आगे हमारी discussion की तरफ सबसे पहले हम चलते हैं हमारे main articles जो आया है मिटिंग होई थी काफी important होती है देखा जातो ओलोर वर्ड में और इन मिटिंग के बार में बताया गया कि देखो इस से सबसे पहले बात आती है संगाई corporation organization की आपको बता है कि SEO का इंडिया और पाकिस्तान वह रिसेंटली मेंबर बन गए थे मलब उन्होंने मिटिंग को या सम्मिट को अभी इस बार है उन्होंने उसमें भाग है वो लिया था जदी से बनने के बाद तो हमारे लिए इस बार है कोण कोण सी कंटी के मेंबर है वो हमें यहां पर क्लियर रखनी है सबसे पहली बात आती है चायना इसका मेंबर है इसके बाद में कजाकिस्तान किर्गिस्तान रसिया दजाकिस्तान उजबेकिस्तान पाकिस्तान और इंडिया आपको कमेंट बोक्स में यहां पर पाज के क्रिश्म में बताना है इसके साथ आपको बताना है BIM STAC के MEMBER BIM STAC और सारक करनेटी के MEMBER है उनको आपको comment box में बताना है इसके बाद में से कुछ जैसे कि इरान हुआ, मंगोलिया हुआ, अफकानिस्तान हुआ और बेलारूस है, इनकी बात यहां पर किया रही है, तो इनको हम यहां पर थोड़ा मोटा-बोटा इनके बारे में भी आइडिया है, वो लेने वाले हैं कि इनकी क्या इसे हमें क्या पढ़ा हो सकता है, नेक्स्ट हम आगे चलते हैं, आपे महन बात चलता है, वो तिलने सेंटर एसेंटर एसें दर Global असेंटर इसेंटर एसवे कौनbey आती है, वो हमारेलिए इंपोर्डर्राइन भी होती है में में चाहिए बघ्र करती है. तो ये थी मेन लोकेशन अब हम चलते हैं आगे हमारी discussion की तरफ. देखो, context तो हमने discuss कर लिया है, अब आगे चलते हैं हमारा जो man motor हो, Central Asia मैंने बताया कि Central Asia में रस्या जब एक तरगे से USSR जब disintegrate हुआ था, हमने टुकुडों में बटा था, उस टेम पे मैं Central Asia के कंटिया वो बनी थी, क्यों आप देख सकते हैं, उस टेम स्टार्टिंग में रस उसके अंडर था, बाद में USSR जब टूटा, तो उस टाम पे 37 कंट्री बनी थी यह, जो मैंने आप वो Central Asia कंट्री जब भी बताई है, तो अभी हम देखते हैं कि इंडिया को इससे क्या फायदा होने वाला है, और क्यक्का इससे हमें benefits देख सकते हैं, कौन-कौनसी dimension यहाँ प अधर दंग से देखी का मेब को, मलब इस-इस वाले एरिया में था, ना तो इसमें Pakistan ना India था, तो इसका मतलब यह था कि इंडिया वोस्छन को टस्म करता था, मलब संगहाई कोर्पिशन ओर्पर वाले हिसे में था, साउथ एस्या वाले एरिया में था हैं क्योंकि साउथ इ इसका दाइरा बढ़ गया है, S.E.O का, इंडिया नोंसें तक इसकी पहुंच हो गी है, तो इससे क्या हो का, जो इंडिया नोंसें तक की जो कंट्रीज आए, इंके आपस में भी इसमें और उसके बाद मैं आर्टिकल लिए कहा रहा है कि देखो, इस बार जो S.E.O का समिट हो ना, इस तोरान जो इनको थोड़ा साइड में रखा गया और अच्छी चीज़ों पर फोकस किया गया, तक की रिलेस्टन है, उनको इंप्रूव क्या जासके, तो देखो, रिलेस्टन ज कर सकता है, अब बात की जारी है, चाइना भी लगातार ये इस तरिसा में कदम बढ़ा रहा है कि वह एक अपनी मलब इंटरनेसल ब्रांड बने की तरफ अगरसर है, तो क्यों ने क्यों उससे को भी इंडेक्स साथ रिलेस्टन इंप्रूव करने जी है, देखो, बात ऐसी है जो पहुंच है और बधिति जारी है इसके साथ साहस तज्या है, इसमें भी लगातार हो देख सकते हो, इसके साहस बिर चाहन के जाती है, इसलिएरा मतलब बने की तरफ लगातार फमदलब चाइना एक गऌलया बने तरफ लगातार अगर सार ह flexor हो तो यहां पर इंडेक़् भी काफी benefit हो सकते हैं देखो अगर हमारे पड़ोसी दिसा में लगातार आगे बड़ा है तो हमें भी वहाँ से कुछ नहीं को सीखने को मिल सकता है इसके साथ एहम बात ही होती है कि ऐसी जो मिटिंग हुए बड़ी जो मिटिंग हुए उससे एक benefit हो जाएगा कि इंडिया है न इस्टो नहीं बोल सकते है इसलिए आप देखोगे तो इंडिया में क्या sheen चला था एक साथ चाना है क्योंकि रसिया की है यह आपको बदा कि वेस्टन एक साथ बिल्कूल नहीं बनती है और चैना की वेस्टन इसका साथ ठीक ठाक मिलें काम चल जाता है और अब इंडिया अगर इसमें SEO में सामिख लोग है तो इंडिया क्या करेगा इन दोनों के इसमें काफी इच्छा करने का काम करेगा क्योंकि इंडिया की जो पहुँच आपको पता कि Western countries में काफी अच्छी है तो इसलिए इंडिया की help से रसिया और चाइना की रिलस्टन बी इंप्रू हो करेगा और इंडिया help करेगा चाइना और रसिया की help से Western Asia में रिलस्टन को इंप्रू करने में तो मलब बात यह हुई कि एक बैलेंस बन जागा इस वाले अरिया में और इंडिया को भी से काफी सपोर्ट हो मिलने वाला है इसके साथ एहम बात की जा रही है हमारे वह तैरि यहाला है और Ukहीं रेयाता की कोशी सबाव करेंगे उस्ती एक अच्छा मुखा यह मिलेंगा कि δोनों को रिलेशन इप्रू करने मुका तो मिलेगा ना देखो जब तक दोनों कानितरी धिन में ऊगके कोई उस ने कुछ एक्टिवरीनस ने होगी का सब रहे घ्या इंडिया को मिलेगा, पाकिसान को मिलेगा, चाइना को भी, कि सबी कंट्री आपस ने अपने रिलेशन इंप्रूव करके, एक इक लगातार है, आगे बढ़ाएं. इसके बाद में, बात की जारी हैं, कि को को होने वाली हैं, इसके बाद में बात की जाई है कि को पर आपको को इसे आ देकोड़ेर इसे और सांती ह treaty में हो जायगी इसके बाद हमें देखे तो इंडिया और पाकिस्तान के इस वाले एरिया में काफी बड़े इस चल रहे थे तो में अगर रिलेशन यहां पर ठीक ठाक हो रहे तो हम वेस्टन कंटी की तरब भी फोकस कर सकते हैं और जो साथ मेडिल इस्ट है इसको भी हम लगाता रागे साथ में लास्ट में वेफोर्ड में यह कहा जा रहा है कि देखो हमें कोपरेशन और सपोर्ट पर ज़्यदा फोकस करना होगा तब भी रिलेशन्स और ज़्यदा एंप्रूव हैं वह हो सकते हैं तो इस जिसा में कदम बढ़ाने की बात है और एंटर के दोवारा कहींगी है काफी इच्छे पॉइंट है यहां पर और मैं लिए इस आर्टिकल में एक आगा है कि इंडिया और पाकिस्तानिस और इंडिया है इसको मैं लिए अफगानिस्तान और इरान की हेल्प से काफी ज़्यदा बेनिफिट हो मिलने वाला है क्योंकि अफगानिस्तान और इरान की ह प्रगार्ड होंगे तो यह बात इस आर्टिकल में आप बताईगी है अब चलते हैं next आर्टिकल के तरफ next जो हमारा आर्टिकल हुआ है asylum policy के बारे में तो इस आर्टिकल में यह बताया गया कि बही इंडिया ना उसको अपनी asylum policy है मलब जो भी refugees वगर आते हैं इनकी policy वगरा इंडिया को बना लेनी चीए थोड़ा data वगरा दिया गए starting में कि इंडिया में देखा जाए तो दो लाग क्या सपास refugees रहते हैं इसके बाद में फोड़ा data दिया गए बंगलादेश में प्रोक्समेट 6 लाग क्या सपास रहते हैं तो एक जारी अब भी recently context को एड़ किया गया है वह अगया है नगरिस एक जनलेस्ट थी अफकरनिस्तान की जो की recently वहां से भाग के इंडिया हुआ थी क्यों क्योंकि वहां पर उनको मारने की धंकी अगरा दिगी तो वह इंडिया अपनी जान बचाने आगी अब देखो यहां पर issues वगरा करेंगे कि इंडिया के पास कोई भी asylum policy वगरा नहीं है तो उसका क्या क्या नुक्सान हो रहा है देखो जो भी refugees वगरा इंडिया में आ रहे है अगर उनके लिए गवर्मेंट ने कोई प्रेमवर्क नहीं बना कर कोई पूलिस नहीं इसका मतलब क्या होगा कि गवर्म इसे होता है मैं हमेड मैं बने मितीडिया नहीं इ writers आगे वर्मेंट है ना तो गंवर्मेंट 10 थीक है ना तो गल्मेंट कहाने पीने का आड अशी कर पा रही है नहीं युनको उनको आढ़नी सेथी देखίν घर नहीं इनको जोभ देखो पा रही है लाइन मतलब उनके लिए क कोई भी काम हो नहीं कर पा रही है अगर कोई जो humanitarian group वगरा वो कुछ कर रहा है तो ठीक है बाकी government ने कोई पनी policy declare नहीं करी रहे है जिसके government ने में fundamental right दे रहे हैं कि हाँ भी है हमारे fundamental right अगर ऐसा कुछ होता है तो हम इनके against state के against जाके solution पा सकते हैं वसे कि कोई कोई एक्ट तो होना चाहिए ना ताकि जो भी refugees आते हैं उनको डंक से treat होगारा किया जासके अगर illegal आ रहे हैं गलत तरिकेश आ रहे हैं तो उनको वेस्ट ट्रीट किया जए वापस मिचा जए कोई ने कोई framework तो होना ही चीए इंडिया का तो उसकी बात यहां पर किजा रही है आप जैसा मैंने आपको बतायाता है आज 20 जून 2018 तो आज ही है वो वर्ल्ल रिफुजीड है और इसी मोके पर रैटर का ऐसा करना है कि देखो इंडिया के पास बहुत अच्छा मोका है कि इंडिया आपनी जो refugee police आ जो asylum police है उसको declare करे इससे इंडिया को काफी इच्छा फाय किया तो रैटर का यह कहना है कि देखो इंडिया ने जो new york declaration थी refugee और migration के उपर उसको इंडिया ने साइन कर रखा है उसमें भी यह refugees वगरा के बारे में बाते हैं कि कैसे refugees हैं उनको एक तरह से protection वगरा देनी है security वगरा करवाने की बात है वह बताये गी है इंडिया ने निय आटरिया करें कि यह framework इंडिया को follow करना चीए मदलब इंडिया को global compact on refugees framework को follow करना चीए ताकि refugees जो SLM जो भी उनकी policy है उनको proper treatment वगरा की बात की जारी है उनको आजविगा चलाने के लिए कुछ न कुछ घर वगरा वो देना चीए इसके साथ ही उनको जोब वगरा वो journalist थी अब यह इंडिया में तो आगी बढ़ वहाँ पर journalist थी तो अब इंडिया में थुड़ी है journalist के तो पर काम कर पाएंगी तो अब इसलिए कहीं ना कहीं मरलब इंडिया पास smoka तो नहीं है ना क्योंकि इंडिया ने इस वह opportunity नहीं थी तो बेटर यह होगा कि इंडिया इसलिए ना उसको भी support कना चीए महलों government को आशे supporter वह भी मिलेगा बस government लगाता है इन बातों के तो focus तो करें यहां पर एक चोटी सी बात बजाए जा रही है वह हम थोड़ा यहां पर देख लिखते हैं तो एक asylum bill भी आया था इंडिया में प्राइट में बिल था है में 2015 में ले गया था तो इस bill के बारें बताया गया कि देखो इंडिया एक बार बिल तो लेका था प्राइवाट मेंबर विल बट वो sign इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि आपको पता कि प्राइवेट मेंबर भी लग किसी मंत्री औरा के दोरा नहीं ले जाता है इसलिए वह वहीं पर दरा का दरा रह गया तो राइटर का दवारा कहना है कि देखो अभी इंडिया के पास बहुत अच्छी पोंजिटी आज इस मौके पर जो ग्लोबल इस्यू बढ़ते जा रहे हैं उनकी दिसा में भी इंडिया को कुछ ना कुछ सोचना चीए और प्राइवेट मेंबल भी ले उसको जल्द से जल्द यहां पर डिक्लियर करके और जो में लगते से क्लियर करना चाहिए या फिर नया भी लेकाना चाहिए रिसेंट गवर्मेंट को ताकि जो भी रिफुजिज के कंसर्ण वोगर है उनको दूर क्या जसकी तो यह थी इस कंप्लेट आर्टिकल में जो पो क्योंकि देखो गवर्मेंट क्या करती है बाते तो बहुत लंबी करती है कि हाँ हम एजुगेशन के लिए करने वाले हैं इस बार हम यह रिसर्च के लिए स्कीम लेके आएंगी इस बार हम यह काम करेंगी बट होता ग्राउंड लिए पर कुछ भी नहीं है बस सियात कई बा वह पता कि लास्ट यर जो हो कालाय जार जो भी मुडिजीस उसको खतम नहीं किया गया था पूर मतलब उस से इलिमिनेट नहीं किया गया था तो उसका मतलब क्या हुआ गवर्मेंटर ने बात के तो कह दी बट उन बातों को पूरा करने के लिए जो इनीशा में होता है सबसे पहली बात उन्होंने की है कि नीट टू इंप्रूर्व करना है क्वालिटी ओफ एजुगेशन को प्रवाइड करानी है एक अच्छी जिसके आज नीट है वो चाहिए आज भी हमारे एजुगेशन सिस्टम में वह काफी पुरानी सिस्टम को लेकर ही चल रहा है तो आज हमें जो वर्ल्ड की डिमांड है जो हमारी फ्यूचर डिमांड है उसके कोडिंग हमारे एजुगेशन सिस्टम को एजुगेशन इंफ्रास्ट्रेक्टर को एजुगेशन फ्रेम्रवक को हमें चेंज करने की नीड है और सभी को क्वालिटी वाली एजुगेशन हो मिले के बैठने की, खाने पिने की फैसिलिटी नहीं हो रही वहाँ पे, तब तक कैसे स्कूल जा पहेंगे, कैसे वह डंक से काम कर पहेंगे, और जो सबसे एहम बात हो कि जारी है कि focus on classroom practice, बनलब classroom के अंदर क्या हो रहा है, वह सबसे एहम बात यह है, क्योंकि आपको पता कि classroom के अंदर ही बच्चे को जो भी कुछ knowledge वगरा दिया जाता है, जो भी कुछ accurate होते हैं, वो सब school के अंदर वही ही होती है, तो वो part काफी एहम हो जाता है, सबसे एहम बात ही है कि हमें classroom practice पर focus करना चाहिए, कि classroom के practice किस तरके से चल दी है, वहाँ पर क्य किस तरके की नई चीज़े हमें वहाँ पर लेकिया आनी है, तो सबसे एहम focus है में classroom practice पर करना है, कि बच्चे को क्या-क्या चीज़े देनी है, home work रगाया, जो भी है कि नए तरिके से skill होगरा की सारे काम हीपी होने है, इसके बाद में बात ही आती है, वो आती है need to involve parents, मतलब घरवाले हैं, जो बच्चे के मातापीत हैं या जो गार्जन्स हैं, उनको भी include क्या जाए education में, मतलब इसका साफ साफ यह है कि अगर बच्चा कहीं किसी sector में पीछे रह रहा है, किसी subject होगरा में, तो उसको parents को aware क्या जाए, उनके coaching सुझाओ अगरा लिया जाए, कि पढ़ियों नहीं पा रहा है, बच्चा, school क्यों नहीं अरा, क्या reasons है, जो भी issues हैं, उनको parents के साथ मिलके, वो solve क्या जाए, इसके बाद बात यह है, कि दिखावा कम और काम ज़्यादा, मतलब हमें जो बनावटी बाते हैं, वो कम करनी है, मोची दुकान, फिकापकान वाला पार्टनर्सिप की, कि देखो, government को जो private school है, उनके साथ partnership में भी काम करना चाहिए, जैसे कि राजस्तान ने इस हिसा में एक initiative भी उठाया, वहाँ पर government school और private school है, वो उन्होंने आपस में मिलके, एक तरिका campaign और government ने भी काफी Chinese to vote है, मतलब आप partnership में काम कर सकते हो, जैसे हो सकता है कि कोई जगा private infrastructure काफी अच्छा हो, school अच्छी हो, वहाँ पर teacher quality अच्छी नहीं हो, तो government को वहाँ पर अच्छे teachers प्राइवेट करने चाहिए, ताकि quality वाल एजुकिसन वो मिल सके, कि जगा ऐसा हो सकता है कि school का infrastructure नहीं है, बढ़ teacher हों के पास अच्छी होगी, कि जग प्राइवेट दोनों मिल के काम करेंगे, तो public प्राइवेट अगर मिल के साथ आ रहे हैं, तो बहुत अच्छा काम हो पाएगा, जिसे management हो प्राइवेट चेक्टर के अंदर रहेगा, तो आपको पता है कि school का outcome अपने बढ़ जाएगा, क्यों थोड़ी accountability बढ़ जाएगी, तो teachers होगरा, डंग से काम कर पाएगे, teachers के training होगरा होनी चीए, वो बाते यहाँ पर बताएगी है, इसके बाद में बात आती है, next जो आर्टिकल आता है, वो आता है, इकोनोमी के, इस आर्टिकल ले मैं लिए बताया गया है, कि इंडियन एकोनोमी इस आपको बताया था, कि इसकी growth rate इस बार उमीद की जा रही है, वो बढ़ेगी 7.3% के coding, तो दिको यह आकड़ कितने हैं, यह कोई important नहीं है, हमारे लिए, क्योंकि यह exam में हम इतना use नहीं करना होता है, कोई survey बगार का data तो हम फिर भी उच कर सकते हैं, कि survey ने इस बार यह काया, कि 7.3 से इसके साथ disinvestment है, उसमें भी काफी चारे जल नहीं मिल रहा है, private investment है, वो भी कहिने की कम है, इसके वह जैसे जो banking sector उसके हाला ठीक नहीं है, इसके बाद में राइटर यह बता रहे हैं, कि देखो जो private investment है उसको हमें increase करना होगा, कि government हो एक limit के बाद पैसा कर सकती, आपको प हमारी economy वो और जदा आगे, बढ़ सके, इसके हम बात यह किते हैं, पारा की बात के दरी आपको बता कि पारा वो bad bank है, जिसके concept मैंने आपको बताया भी था, यह bad bank इसलिए बना गया है, ताकि हमारे देश में जो NP का issue था उसको निफ्टा जासके, अगर किसी भी इंसान ने लोन लिया, यह इनसान है, इसने बैंक से लोन ले लिया, और 90 दिन तक उसकी कोई भी किस्त वगरा नहीं चुका रहा, तो यह पैसा NP में कनोट हो गया, अगर यह पैसा bank को देगा, तो फिर bank वापस दूसरे को लोन देगा, फिर वहां से interest हैगा, फिर वापस तीसरे को लोन ऐसे प्रक्राइब चलती रहेगी, बढ़ इस इनसान ने पैसा bank को वापस दिया ही नहीं, तो यह non-performing asset हो गई हो गया, अनपी, तो यह 90 देज का इसका time period होता है, अब यह 90 दिन में अगर पैसा NP हो गया है, इसके बाद होगा गया, अगर हमारे देश में देखा जाए तो public sector bank के पास लगबग जो भी पैसा है, जितनी property है, उसका 10% पैसा वो आज NP में है, तो आप देख सकते हो कि कितनी बड़ी amount हो जाती है, लगबग उम्मीद की जारी है कि 10 लाग क्रोड के आसपास का पैसा है, वो अभी public sector bank का NP में है, तो क्यों एक मोटा मोटा idea सा बता रहे है हो सकता इससे भी काफी जादा हो, तो रैटर ने चुली last year का जो एकोनोमी सर्वे था, उसमें इसकी बात की गई थी, कि एक भई bad bank है, वो बना जाए, क्योंकि जो हमारी economic advisor है, अरुरीन सुबरमन ने, उन्होंने एक concept दिया था, कि पारा एक bad bank बनेंगी, ये bad bank क्या करेगा जो ये NPA वाला पैसा है ना बैंकों से, ये लोन ले ले लेगा एक तरही से, मतलब एक तरीके से एक bank मना दिया नया, वो bank क्या करेगा, जो भी NPA वाला पैसा है ना, उन बैंकों के पास जाएगा, बही आपका जो NPA हो हमें दे दो, हम इसका वसूली करेंगे, तो जैसे कि 10 क्रोड रुपे का लोन, किसी का बकाया पड़ा है, तो भी हम आपको 7-8 क्रोड रुपे है, वो bank को वापस कर देंगे, बागी 1-2 क्रोड रुपे हम रखेंगे, क्योंकि हम भी पैसे उसूलेंगे, तो मतलब जो कुस भी तूटा-फूटा मिलेगा, वो arrange करने के लिए, bad bank व और फिर बताना चाओंगा, कि आप जो मैंस के answer writing practice है, वो आप Unrecade में की जो official website है, वहाँ से आप उसको directly access कर सकते हो, वहाँ पर answer writing के मैंने काफी lecture हो upload कर दी है, daily वहाँ पर 2-3 questions है, वो upload के जाते है, proper पूरा framework बताया जाते है, framework के साथ आपको कैसे answer लिखना है, वो बाते ब download करने की बात है, वो नीच से actually description box में Facebook का link दिया जाएगा, वहाँ से आप download करने ना, क्योंकि website में कुछ उड़ा issue चल रहा है, इसकी जैसे वो डंक से काम हो नहीं कर पा रही है, तो ये तो थी हमारी discussion, फिलाल की discussion में इतना ही, thank you very much for discussion.